Welcome to my channel. मैं महेश राय स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में। तो आज हम बात करने वाले हैं S T E T, S TET paper one और एस टेट पेपर टू के बारे में। ठीक है, बहुत टाइम से मैं वीडियो क्लास नहीं कर पा रहा था क्योंकि मैं खुद एग्ज़ाम देने के लिए गया था और आप सबको मैंने ये अपडेट टेलीग्राम के माध्यम से बता भी दिया था और बहुत सारे लोग मिले भी मुझे जिन्होंने मुझे पहचान लिया और हमने बातें भी की। तो सभी का बहुत बहुत thank you, आपका बहुत ज़्यादा प्यार मिलता रहता है। तो एस्टेट के बारे में आपको बताना है कि अभी आपने जो एग्ज़ाम दिया है ना, उसका रिजल्ट, उसका रिजल्ट जो है आपको कब देखने को मिल जाएगा? 18 को। 18 तारीख को आपको रिजल्ट फाइनल मिल जाएगा। ये पहली बात हो गई। उससे पहले, उससे पहले आपको दो तीन दिन के अंदर, दो तीन दिन के अंदर मतलब कि 16 को मान लो 16 तक, 16 तारीख तक, लास्ट 17 तारीख तक, हम्म, आपको आंसर की भी देखने को मिल जाएगा। इससे पहले ही मिल जाएगा, या मतलब कि आप, आपको सुनने को मिल रहा है तो आज को छोड़ के कल भी आ सकता है आंसर की, और परसों भी आने के चांसेस हैं। हाँ ठीक है, मतलब कि अब 18 को रिजल्ट आ रहा है, कॉमन सी बात है, तो आप सीधे जान सकते हैं कि 18 को रिजल्ट आ रहा है तो उससे 2-3 दिन पहले आंसर की आएगी। अब आंसर की की जहां पे बात आती है तो आप सभी को पता है कि कुछ प्रश्न थे जो गलत थे, है ना। सबसे पहली बात तो जो क्वेश्चन पेपर आया था वो उसमें जो सही से नहीं आया था लिखा हुआ, कहीं पे रेला के जगह रीला लिखा हुआ था, पढ़ने में प्रॉब्लम हो, हो रही थी, तो ऐसे ऐसी चीजें लिखा आ रहा था। अ, जवाली की जगह बदाली लिखा हुआ था, तो ये सब चीजें पढ़ने में प्रॉब्लम हो रही थी। हम्म, और बहुत सारी चीजें जैसे विकृत स्वर के बारे में था, है ना, आपने देखा होगा कि विकृत स्वर के बारे में एक प्रश्न बना था, उसमें 6, 12, 20, 22 ऐसे करके ऑप्शन था, देखिए 5 ही होते हैं। तो इस तरीके से बहुत सारे प्रश्न गलत थे, कम से कम 5 से 7 प्रश्न, ठीक है, 5 से 7 प्रश्न गलत थे, जिसमें से बिल्कुल गलत तो 3 एग्जैक्ट जो बिल्कुल ही गलत थे, लेकिन 5 से 7 प्रश्न गलत होने की संभावना बन रही है। और जो भी क्वेश्चन जो बन के आया था वो कहाँ से बन के आया था? अरिहंत से, ठीक है।
अरिहंत से आया है। हाँ, दूसरी बात, अरिहंत बुक के बारे में मैंने आपको हमेशा से ही स्टार्टिंग से ही बताया है। अगर आप में से जो लोग मुझसे पहले से, बहुत पहले से जुड़े हुए हैं, मान लीजिए छः महीने, एक साल, दो साल, पाँच साल, पाँच साल तो नहीं, तीन साल, तो तब से जुड़े हुए हैं, तो मैंने किसी ना किसी वीडियो में बुक के बारे में जब मुझे किसी ने कमेंट करके पूछा है तो मैंने उनको यही बुक बताई है, ये आप अच्छे से जानते हो। मैंने दो बुक के बारे में हमेशा आपको बोलता हूं कि आपको लेनी है। एक कौन सी है? राग परिचय। मुझे नहीं पता लोग क्या सोचते हैं इन सब बुक के बारे में, मैं आपको अपना बता रहा हूं और क्यों बता रहा हूं वो भी मैं भी बताता हूं। दूसरा अरिहंत। अब क्या है ना, हर बुक में, हर बुक में कोई ना कोई प्रॉब्लम होती है, ये आप याद रखना। कोई भी बुक आप लोगे उसमें कोई ना कोई प्रॉब्लम होगी। अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई भी दुनिया की ऐसी बुक है जिसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, या म्यूजिक की कोई ऐसी बुक है जिसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आप मुझे उस बुक का नाम बता दो, उसकी पीडीएफ भेज दो, हाँ, या बुक दिखा दो, मैं उसमें से आपको गलती निकाल के दिखा दूंगा। और बताइए, हाँ, तो हर बुक में गलतियां पाई जाती, तो इसलिए राग परिचय में भी कुछ गलतियां हैं, जैसे वादी संवादी कहीं कहीं पे गलत दिया गया है। अरिहंत में जो एमसीक्यूज हैं, है ना, जो क्वेश्चंस पेपर है, उसमें प्रॉब्लम है। तब भी मैंने इसको हमेशा बोला है कि अरिहंत आपको पढ़नी है, अरिहंत आपको पढ़नी है। आपको विश्वास ना हो तो पहले के जो क्लासेस हुई हैं, जो मैंने बुक्स के बारे में जो मैंने वीडियोस बना रखी हैं पुरानी पुरानी, वो आप जाके देख सकते हैं, वो आप जाके देख सकते हैं। उसमें मैंने इन दोनों बुक के बारे में जिक्र किया है कि राग परिचय और अरिहंत दोनों ही पढ़नी जरूरी है। अब आप पूछेंगे क्यों सर, हम क्यों पढ़ें? देखिए, जब किसी भी बच्चे को अगर कुछ भी नहीं आता तो उसको उसकी, उसकी जो शुरुआत होती है ना, वो राग परिचय से होती है। अगर आपको कुछ नहीं आता तो आप स्टार्टिंग करें राग परिचय की। चार बुक होती हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, चार बुक हैं। हरि, हरिश्चंद्र श्रीवास्तव जी ने इसके राइटर हैं और ये बहुत जगह पे चलती है, ठीक है। ये बुक जो है आपकी बहुत जगह पे चलती है। देखो, यूपी बोर्ड में चलती है, बिहार बोर्ड में चलती है, प्रयाग संगीत समिति, प्राचीन कला केंद्र में, गंधर्व मंडल मुंबई में, पंजाब में, कुरुक्षेत्र में, कानपुर में, आगरा में, राजस्थान में, जोधपुर में, मेरठ में, जम्मू और कश्मीर में, त्रिभुवन में, यूनिवर्सिटी नेपाल आदि विश्वविद्यालय में स्वीकृत है ये, ठीक है। और सीबीएसई में जो आपका सिलेबस है, सीबीएसई है ना, CBSE NCERT conduct, CBSE conduct कराती है एनसीईआरटी बुक को। तो ये एनसीईआरटी तो नहीं है, लेकिन वो सारा सिलेबस आपको इसमें मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन एनसीईआरटी की जो बुक है, जो मैं कह रहा हूं अच्छे से सुनिए, उसमें आपको सारा सिलेबस नहीं मिलेगा। जैसे संगीत मंजूषा है, आप उसे उठाइए, सीबीएसई की है, एनसीईआरटी के तहत है, उसमें आपको सारा सिलेबस नहीं मिलेगा। लेकिन इसका सारा सिलेबस, इसमें आपको सारा सिलेबस मिल जाएगा राग परिचय में, और सरल शब्दों में है और बहुत अच्छी बुक है। तो आपके पास अगर नहीं ये बुक है तो आप ये बुक ले लीजिए, आपको आगे चल के काम आएगी। इसमें नहीं आई कोई बात नहीं, bpsc का होगा, यूपीटीजीटी का होगा, और बहुत सारे उसमें काम आएगी। और अरिहंत, अरिहंत जो बुक है ये नेट के लिए वैसे बोली जाती है, नेट में ये बहुत अच्छी बुक है नेट के लिए। इसमें जो थ्योरी है बहुत अच्छा है, डीपली तरीके से बताया गया है। एमसीक्यूज है वो भी क्वेश्चंस बहुत अच्छे हैं, लेकिन एमसीक्यूज में क्या है कि प्रश्न कुछ गलत है, जैसे 100 में से आपके कुछ प्रश्न गलत हो जाते हैं, 100 में से कुछ प्रश्न गलत हो जाते हैं। जैसे कि, आ, 100 प्रश्न है तो मान लीजिए 15 प्रश्न उसमें आपको गलत हो जाएंगे, 85 प्रश्न उसमें सही होंगे। ऐसे इसमें गलती पाई गई है एमसीक्यूज में, ठीक है, ये मैं आपको बता देता हूं। तो इसलिए, और होनी भी चाहिए, मैं तो कहता हूं होनी चाहिए, इसलिए क्योंकि आप अगर किसी क्वेश्चन का आंसर कर रहे हैं तो आपको भी तो पता होना चाहिए कि हाँ इस, इसका मुझे शायद गलत लग रहा है, इसका, तभी तो आपने पढ़ रखा है उस चीज को। अगर आपने उस चीज को पढ़ ही रखा तो आपको पता कैसे चलेगा। हम्म, और अभी जो आपका क्वेश्चन पेपर बन के आया था वो कहां से आ गया था? अरिहंत से आ गया था। पूरा उठा के उन्होंने अरिहंत का ही डाला है। वो सारी चीजें मैं आपको टेलीग्राम पे डाल दूंगा, ठीक है। तो टेलीग्राम पे ही वो सारी चीजें मैं आपको डाल दूंगा कि देख लीजिए अरिहंत का ही ए, उसका पूरा जो क्वेश्चंस हैं वो मैं आपको वहां पे टेलीग्राम पे डाल दूंगा कि देखिए अरिहंत से ही उठा के डाला गया है। तो उस अरिहंत में से ही आया है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले जो ये जो एग्जाम था किस तरह का था आप मुझे कमेंट करके बताओगे। और कम्युनिटी पे मैंने एक सर्वे कर रहा हूं इस टाइम, कम्युनिटी पे एक मैं सर्वे कर रहा हूं कि एस्टेट पेपर फर्स्ट और एस्टेट पेपर टू है ना, एसटीईटी पेपर फर्स्ट और एसटीईटी पेपर टू में आपके कितने मार्क्स बन सकते हैं, उसके लिए आप अलग से, जैसे मैंने सिक्सटी टू एटी बोला है, एटी टू हंड्रेड बोला है, हंड्रेड टू वन ट्वेंटी बोला है, वन ट्वेंटी से वन फिफ्टी बोला है। आप किस कैटेगरी में आते हैं वहां पे आप जाइए और उस कैटेगरी में आप क्लिक कीजिए कि हाँ हाँ मेरे न-, मेरे मार्क्स इतने सही हो सकते हैं, मेरे मार्क्स इतने सही हो सकते हैं।
उस हिसाब से उस सर्वे के माध्यम से एक अनुमान लगाने की कोशिश की जा रही है और वहां पे 500 लोगों ने अभी तक कमेंट कर दिया है 24 घंटे के अंदर, ठीक है। 500 लोग को कर चुके हैं। आपने नहीं किया तो वहां पे जाके आप कमेंट कीजिए, और कमेंट करने का टाइम नहीं है तो क्लिक कीजिए बस, वहां पे आप जैसे आप कम्युनिटी पे जाएंगे तो उसे देखेंगे तो उसे क्लिक कर देंगे। एक वीडियो मुझे, मुझे लगता है कि बहुत सारे लोग अच्छी तरीके से, मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत सारे लोग ग्रामीण क्षेत्रों से भी हैं जो मुझे देखते हैं, तो उनका क्या होता है, उन्हें यूट्यूब चलाना अच्छे से नहीं आता। जैसे मैं उनको बोलता हूँ कि प्लेलिस्ट में जाके यूपीटीजीटी में जाके उसकी सारी क्वेश्चन पेपर कीजिए, एनवीएस कर रहे हैं तो एनवीएस में जाके कीजिए, केवीएस करें तो केवीएस में जाके, डी ट्रिपल एस उसके लिए कीजिए, है ना, नेट जेआरएफ के लिए तो उसमें जाके कीजिए, प्लेलिस्ट में जाके आपको उस चीज में जाना है, थ्योरी करना है तो उसमें जाके कीजिए। तो उनको पता ही नहीं चलता कि प्लेलिस्ट है कहाँ। तो आपको अगर प्लेलिस्ट ढूंढने में दिक्कत हो रही है तो मैं उस पर एक प्रॉपर वीडियो ले आऊंगा कि कौन सी चीज यूट्यूब पे कहाँ पे होती है, कैसे उसे ओपन करते हैं, किस तरीके से क्या होता है, वो सारी चीजें मैं उस पर बताऊंगा। आप समझ रहे हैं ना? तो ये चीज है। तो अभी तक अगर आपने कोई डॉको, आपका कोई डॉक्यूमेंट वो अधूरा है तो वो बना लीजिए, क्योंकि आपको टाइम नहीं दिया जाएगा। बहुत जल्दी वैकेंसी आएगी। देखो ये इसका 18 को आ जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है, रिजल्ट आ जाएगा 18 को। उसके बाद ये 30 तारीख को, ठीक है, इसकी नोटिफिकेशन निकाल देंगे। 18 है तो 25-30 तक इसकी आपको दे देंगे वैकेंसी, और इसको 30 तारीख को निकाल देंगे, 30 अक्टूबर को निकाल दिया इन्होंने। और आपको टाइम ज्यादा नहीं देंगे, एक नवंबर से, एक नवंबर से आपके एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है, 1 नवंबर से आपके एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे, ये याद रखना। मतलब कि 18 तक होगा, 18 को रिजल्ट देखो क्या हुआ कि 25 तारीख को आपका फॉर्म लास्ट भरा गया और 25 तारीख से इन्होंने अठारह आपका जो एग्जाम 10 और 11 को आपका एग्जाम हो गया। देखो कितना जल्दी हो रहा है, 14 दिन का टाइम दिया इन्होंने, 18 तारीख को रिजल्ट दे रहे हैं, कितना दिन का टाइम दिया, 8। तो आप ये देखिए कि एक जगह पे ये 14 दिन का टाइम दिया, एक अब रिजल्ट देने में 8 दिन का टाइम दे रहे हैं, तो ये कंफर्म है। मैं तो 18 से 30 जो बता रहा हूं आपको वो ज्यादा बता रहा हूं, ठीक है। 18 से 30 का मतलब हो गया 12 दिन का फर्क हो गया ना। तो आपको 30 तारीख तक, क्योंकि इन्होंने वहां पे देखिए जब आपका 25 तारीख को भरा गया और एग्जाम कब लिया गया आपका, 25 तारीख तक को आपका लास्ट डेट था, एग्जाम आपको 10 और 11 को हुआ। तो आपको देखिए 5 दिन उस महीने के और ये 10 दिन इस महीने के, तो 15 दिन आपको दिया गया, 14-15 दिन आपको यहाँ पे दिया गया। तो 15 दिन यहाँ दिया गया, उसके बाद 11 तारीख को आपका एग्जाम खत्म हुआ, 18 को ये रिजल्ट दे रहे हैं। यहाँ पे आपका 7-8 दिन का टाइम यहाँ पे, उसके बाद ये ज्यादा टाइम नहीं देंगे आपको, यही 15 दिन मिलेंगे, 12 दिन मिलेंगे। तो यहाँ से आपको 30 तारीख तक ये अपना फाइनल करके आपको एक नोटिफिकेशन जो होता है, शॉर्ट नोटिफिकेशन, वो आपको 30 तारीख तक तो दे ही देंगे। इस, इस पोस्ट में ऐसे है, ऐसे है, वैसे है, फलाना दिखाना, ये सारी चीजें आपको उसमें बता दी जाएंगी। और 30 तारीख से या 1 अक्टूबर से, 30 अक्टूबर से या 1 अक्टूबर से 20 दिन का टाइम, 20 दिन का टाइम आपको दे दिया जाएगा फॉर्म भरने का, 15 से 20 दिन का। और उसमें आप फॉर्म भर के, क्योंकि आप बोलोगे कि एक महीने का टाइम दिया जाता है, बिल्कुल सही है, लेकिन इस, अब आपको एक महीने का टाइम नहीं दिया जाएगा। यहाँ पे आपको 15 से 20 दिन का टाइम ओनली दिया जाएगा, 15 से 20 दिन का ओनली टाइम दिया जाएगा। उसमें आप अपने डॉक्यूमेंट सारी चीजें कर लीजिए और उसको भरिए, और एक नवंबर, एक नवंबर में आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे और जल्दी से आपका एग्जाम होगा। 1 से 15 नवंबर तक आपका एग्जाम हो जाएगा और दिसंबर में आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी, लास्ट दिसंबर तक, ठीक, इसी साल में आपका बेड़ा पार हो जाएगा। तो ये सारी डिटेल थी। और आपको कोई भी प्रॉब्लम होता है, कोई भी प्रॉब्लम होता है, वो आप कमेंट करके पूछिए, टेलीग्राम पे पूछिए, जो भी चीजें होता है मैं आपके लिए हूँ, ये चैनल ही आप सबके लिए है, म्यूजिक परिवार के लिए है। अगर आपको अदर कोई चीज पता करनी होती है वो भी आप यहाँ से पूछ सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। तो अभी आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। कोई भी प्रॉब्लम होता है वो कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी टेलीग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, टेलीग्राम से जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं, नहीं जुड़ना चाहते, चाहते तो कोई बात नहीं। दूसरी चीज, तैयारी को बेहतर बना के रखिए, क्योंकि तैयारी ही सब कुछ करेगा। तो आज के लिए इतना ही। तो अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहिएगा, स्वस्थ रहिएगा, मस्त रहिएगा और प्रिपरेशन के साथ जबरदस्त रहिएगा। तो thank you everyone, जय हिंद, जय भारत।